हेलो एवरीवन वेलकम अगेन लन्वरे देतिमन केंद्र विद्याले संग्ठन सिक्षक भरती का एक और नया विज्यापन जारी हो चुका है वैकेंस से यहाँ पर प्री प्राइमरी टीचर्स की निकाली गई है पी आर्टी की है टीजीटी और पीजीटी की है यानि बी एड, बी टी सी, बी एस टी सी, स्टी सी स्टूडेंट जो है डी लेड स्टूडेंट और इसके अलावा एंटिटी सब ही जो है यहाँ पर अप्लिकेशन कर पाएंगे बिना परिक्षा यहाँ पर सिक्षक बन सकते हैं कोई आप लोगों का एक्जाम नहीं होगा नहीं एप्लिकेशन के समय कोई फीस लगने वाली है सब भी राजियों को कैंडिडेट यहाँ पर अलाव रहेंगे तो चलिए नोटिपिकेशन देख लेते हैं केंडरे विध्याले फतिगड साहिब से विग्यापन जारी हुआ है और अनॉंस्मेंट सेक्षन में आप लोगों को चार नई अपडेट नजर आएंगी ठीक है तो चलिए इसको ओपन कर लेते हैं अनॉंस्मेंट सेक्षन में विग्यापन सिक्षकों की भरती तो advertisement है यहाँ पर बिविन पदों के लिए पातरता मांदन, eligibility क्या रहने वाली है सभी post के लिए, वो हम चेक करेंगे, बिविन पदों के लिए आवेदन पतर, सभी के लिए application form अलग अलग रहने वाला है, बिविन पदों के लिए online आवेदन form, चीक है, तो आप लोगों को सारी चीजे जो है, यहाँ पर मिल जाएगी, तो यह देखिए, eligibility जो है, यहाँ पर PZT, Math, Physics, Chemistry, Biology, English और Hindi, इसकी post निकाली गई है, PZT में, तो यहाँ पर post graduate in concerned subject with at least 50% marks in aggregate and beard from a recognized university, आप लोगों को इन subject में, Math, Physics, Chemistry, Biology, English और Hindi, इसमें post graduation 50% अंकों के साथ, और साथ में beard compulsory यहाँ पर रहने वाला है, salary 27,500 यहाँ पर मिलेगी, तो केंद्रे विध्याले में 26,500 जो है, वो PZT के जो teachers है, उनको दी जा रही थी, बट यहाँ पर 27,500 पर month आपको मिलेगी, PZT Computer Science के लिए 50% marks के साथ में, यहाँ पर बहुत सारे option रहते हैं, PZT Computer Science में, degree या diploma, दोनों ही जो है, वो Computer Science में नहीं मांगा जाता, 27,500 जो है, यहाँ पर Computer Science Teachers को मिलेंगे, TZT में यहाँ पर Hindi, English और Sanskrit, ठीक है, इसके लावा math की भी vacancy है, social science की भी vacancy है, trained graduate teacher, जहाँ पर Hindi, English, Sanskrit, Math और Social Science, इसके लिए eligibility जो है, आप देखें, Hindi, English और Sanskrit के लिए, तो यहाँ 50% जो है, वो अंकों के साथ, in subject में, ठीक है, चाहे आप Hindi के लिए application करना चाहें, English के लिए, या Sanskrit के लिए, तो आप इन में जो है, जिस भी subject के लिए application करना चाहते हैं, तो graduation में 50% तंग आपके होने चाहिए, इस subject में, साथ में be at compulsory है, और seat at paper to, जो है, वो आप लोगों का clear होना चाहिए, 6 to 8th का, 26,250 य आप लोगों ने graduation में math ली हो, और साथ में 2 subject, physics, chemistry, electronic, computer science, with at least 50% marks, in the concerned subject, and in aggregate, and be at, ठीक है, be at भी जो है, यहाँ पर चाहिए, यदि आप TZT math के लिए application करना चाहते हैं, और seat at paper to, TZT social science में हमेशा की तरह है, यहाँ पर भी जो है, वही कहा गया है, गि graduation in any two subject, इन दो subject में आपने graduation की हो, तीनो साल पढ़े हो, history, geography, economics, political science, इस मैंसे history या geography, एक subject तो compulsory ही रहेगा, 50% के साथ में seat at paper to, तो यहाँ पर TZT के लिए सबी subject के लिए 26,250 salary आपको मिलेगी, next देखें, यहाँ कोई exam नहीं होगा आप लोगों का, केवल जो है वह आप लोगों का interview होगा, primary teachers, PRT के लिए यहाँ salary 21,250 है, और यहाँ 12th के साथ में 50% अंग, आपके 12th में होने चाहिए, D-Ed, B-Ed, B-L-Ed, J-B-T, E-T-T, B-T-C, D-T-C, ठीक है, बहुत सारे जो है, degree, diploma, धारी जो है, यहाँ पर application कर सकते हैं, PRT के लिए, 125 के teachers बनने के लिए, seat at, जो है, वो paper 1 आपका qualify होना चाहिए, next जो है, वो computer instructor के लिए, जो यहाँ पर eligibility है, तो यहाँ salary जो है, वो computer instructor के लिए, जो है, यहाँ पर दो तरीके से मिलेगी, एक तो 125 के teachers, अगर यदि आप बनते हैं, तो 21,250 आप लोगों को दिये जाएंगे, यदि आप यहाँ पर 6 class से उपर की classes को यहाँ पर पढ़ाते हैं, तो 26,250 आप लोगों को मिलेंगे, यहाँ पर computer instructor के लिए भी computer science की तरह ही degree या ड रहते हैं, next vacancy, काफी vacancy है, इस school से आई है, जो केंदरे विध्याले, फतेगर से, sports coach, athletics, twaikando, volleyball और basketball, तो यहाँ पर diploma चाहिए, आपका activity, art and craft coach की भी आवशकता है, जहाँ पर भी diploma मांगा गया है, music and dance coach में भी bachelor degree in music या dance में होनी चाहिए, योगा teachers की भी vacancy है, जहाँ एक साल का जो है, कम से कम एक साल का diploma और graduation आपकी मांगी गई है, योगा में, counselor, counselor के लिए BA या BSC psychology में आपने किया हो, और साथ में diploma होना चाहिए, guidance या counseling का, next nurse की vacancy है, जहाँ 3 year diploma या degree nursing में चाहिए, उसके बाद है, बालवाटिकर teachers की भी जो है, यहाँ पर vacancy है, pre-primary teachers की, जहाँ पर 12th मांगा गया है, 50% अंकों के साथ, और आपके पास diploma होना चाहिए, entity course होना चाहिए, या DECAD होना चाहिए, या फिर BAD nursery भी अगर आपने किया है, तो भी आप यहाँ पर application कर सकते हो, तो यहाँ आपको 21,250 जो है, वो आप लोगों को बालवाटिका teachers के लिए मिलेंगे, special educator, primary और upper primary, यहाँ पर vacancy है, जहाँ 12th मांगा गया है, 2 साल का DECAD special education में होना चाहिए, special educator secondary और senior secondary में भी जो है, यहाँ पर vacancy आई हुई है, graduation साथ में आपने BAD किया हो, special education के साथ, तो आप यहाँ पर eligible है, diploma वाले भी eligible है, age limit जो है, वो उम्र जो है, यहाँ पर रखी गई है, proficiency in teaching in Hindi and English medium, Hindi English दोनों ही medium में जो है, वो पढ़ाने का रहेगा आप लोगों का, knowledge of computer application is desirable for all the teaching post, सभी post के लिए यदि computer application, computer की knowledge आप लोगों को थोड़ी बहुत है, तो जो है interview में, जो है, वो आप लोगों को थोड़ा benefit मिलता है, बाकि अगर नहीं भी है, तो भी चलेगा, return test may be conducted if necessary, अगर आवश्यक्ता हुई वैसे, तो यहाँ पर कोई भी परिक्षा नहीं होगी, बट यहाँ लिखा है, कि अगर ज़रुत पड़ती है, तो उसी वक्त जो है, वो आप लोगों को पता चलेगा, कि return test भी हो सकता है, यह ऐसी condition जब होती है, जब student की संख्या जो है, बहुत जादा हो जाती है, qualification जो है, वो same रहती है, separate application may be submitted for different post, seated not qualified candidate can appear in interview for the post of TZT and PRT, इन्हों ने का है, TZT और PRT में, जिन student ने seated qualify नहीं किया है, वो भी interview के लिए आ सकते हैं, अगर seated to qualify candidate इनको नहीं मिलते हैं, किसी post के लिए, तो यहाँ पर बिना seated qualify student को ले लिया जाएगा, checking of interview date from the Vidhale website is the responsibility of the candidate, तो candidate जो है, वो बिलकुल application करने के बाद, जो है, interview की date के लिए, लगातार जो है, विद्धाले की जो website है, उसको watch करते रहें, ठीक है, इसका link में आप लोगों को share कर दूंगी, description box में, no information should be given individually, किसी भी candidate क जो है, वो बिलकुल individual, यानि कि व्यक्तिकत तोर पर जो है, कोई भी information नहीं दी जाएगी, dated for interview can be checked from 7 September to 10 September, तो आप लोग जो है, वो बिलकुल चेक करते रहें, 7 सितंबर से लेकर, 10 सितंबर के बीच तक, जो है, वो interview की date आप लोगों को पता लगेगी, candidate have to bring a copy of their filled application form along with all required mark sheet and certificate at the time of interview, तो interview के समय जो है, application form को जो है, वो बिलकुल फिल करके अच्छे तरीके से, और जितने भी document हैं, आप लोगों के पास, mark sheet हैं, certificate हैं, तो सब ही जो है, लेकर रहें, original और साथ में, उनकी photo copy, application form is available on website, तो website का link जो है, ये रहा, बाकी मैंने आप ल announcement section में दिखाई दिया था, कि application form जो है, बिलकुल आ चुके है, online registration are open on Vidyale website for our post from 3 September to 10 September, पहले online registration आपको करना होगा, विद्याले की website पर, और 3 सितंबर से लेकर 10 सितंबर तक जो है, आप कर सकते हो, interview की date साथ से लेकर 10 सितंबर के बीच में आपको पता चल जाएगी, उसके बा format रहेगा आप लोगों का, केंजर विधाले, रेवना, उंचा, फतेगर, साहिव, ये कहां है, चंडीगर में है, ठीक है, तो bio data for the interview of contractual teachers, तो अभी permanent teachers की vacancy जो है, वो अभी नहीं आ रही है, क्योंकि अभी तो पिसले ही PRT का भी result रुका हुआ है, तो अभी तो इनके result ही बिल्कुल आप लोगों को यहाँ पर जाना चाहिए interview के लिए, क्योंकि जब permanent vacancy के समय जो interview होता है, तो बिल्कुल वहाँ पर benefit आप लोगों को मिलेगा, ऐसी ही जो अगर vacancy आती है, अच्छी level पर जो vacancy आती है, तो बिल्कुल आप लोगों को channel के माध्यम से मिलेगी, पिस सकता है कि आपके जो है वो काम के वीडियो रहे हो, मिलेंगे नेक्स वीडियो में, थैंक यू